हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का हमारे इस कोर्स गीता अवलोकन में हार्दिक स्वागत है। आज की ये हमारी चौदहवीं कक्षा है। हमने अब तक अध्याय दो तक अपना अध्ययन पूरा कर लिया है, भगवत गीता का अध्याय दो। और आज का ये जो सत्र है, इसमें हम भगवत गीता के अध्याय दो में जो एक बड़ा विषय भगवान श्री कृष्ण उठाते हैं, जिसमें वे अर्जुन को आत्मा के बारे में बताते हैं, उसी से संबंधित आज हम अपना इस कार्यक्रम में चर्चा को आगे बढ़ाएँगे।
क्यों?
आज का कार्यक्रम का विषय है आत्मा का विज्ञान। तो ये जो सत्र है, ये सीधा सीधा भगवत गीता से संबंधित नहीं है, लेकिन भगवत गीता में जो आत्मा के बारे में बताया गया है, उसमें जो व्यवहारिक रूप से या जो संसारिक रूप से जो हम तथ्य हमें आत्मा के बारे में जानने को मिलते हैं, ये कार्यक्रम मुख्यतः उस पर विशेष ज़ोर देता है। और इसका महत्व इसलिए है क्योंकि ये जब हम आत्मा के बारे में दुनियावी तरीके से या आम ज़िंदगी में हम जो देखते हैं, उस ऑब्जर्वेशंस के माध्यम से जब हम आत्मा के बारे में समझने का प्रयास करते हैं तो भगवत गीता जैसे ग्रंथ में जो उपदेश भगवान श्री कृष्ण ने हमको दिए हैं, उन पर हमारा विश्वास जो है अधिक से अधिक प्रबल होता है। कार्यक्रम का आरंभ मैं मंगलाचरण प्रार्थनाओं से करूँगा हमेशा की तरह। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयंरूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते, गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी श्रीराधे वृन्दावनेश्वरी, वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे।
आज संभवतः कुछ भक्त हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं तो मैं बड़ा संक्षेप में इस कार्यक्रम की थोड़ी सी भूमिका आपको समझाना चाहूँगा। मेरा नाम जो इस कोर्स में आपका अध्यापक के रूप में यहाँ पर कार्यरत है, मेरा नाम है केशव गोपाल दास। मेरी आयु है सैंतालीस वर्ष, मैं विवाहित हूँ और बेंगलोर स्थित एक मल्टीनेशनल कंपनी शेल उसमें कार्यरत हूँ। मेरा गीता का लगभग 15-16 वर्ष का अध्ययन है और इस अध्ययन के उपरांत मन में एक प्रेरणा हुई है कि गीता के इस संदेश को आसान और सरल भाषा में बाकी सब जिनके संपर्क में मैं आ सकता हूँ उनके साथ साझा करूँ। तो यह इस कार्यक्रम की एक तरीके से थोड़ी सी रूपरेखा है या बैकग्राउंड है कि ये कार्यक्रम क्यों किया जा रहा है। इस कोर्स की अवधि जिसका नाम हमने रखा है गीता अवलोकन, ये लगभग एक साल तक चलेगा, जिसमें कि हम हर सप्ताह एक कक्षा एक घंटे की किया करेंगे। इसमें अध्यापन की जो शैली है वो ये है कि मुख्य रूप से हम भगवत गीता के श्लोक लेते हैं और उसी के प्रवाह में, उसी का जो एक सीक्वेंस है चैप्टर बाय चैप्टर, श्लोक बाय श्लोक, उसी प्रवाह को फॉलो करते हुए भगवत गीता को समझने का प्रयास करते हैं। बीच बीच में हम गीता के व्यवहारिक उपयोग के लिए प्रश्नोत्तर जैसे कार्यक्रम, कार्यशालाएँ जिसमें भगवत गीता के व्यवहारिक उपयोग के ऊपर बल दिया जाता है, उन पर भी चर्चा करते हैं और श्लोकों का स्मरण करने पर भी हम ध्यान देते हैं। <clears throat> इस कोर्स में एक छोटी सी फीस है। आप देखेंगे कि भौतिक जगत में कुछ भी मुफ्त में नहीं मिलता है। और ये फीस है आपका उत्साह, आपका धैर्य और आपका निश्चय। तो जितने उत्साह से आप इसमें भाग लेंगे उतना आपको लाभ होगा। कोई चीज़ यदि ना समझ में आए उसके लिए धैर्य रखेंगे तो समय के अनुसार भगवान जो है आपको बुद्धि देंगे और शीघ्र ही आपको कोई चीज़ जो ना समझ में आने वाली होगी वो भगवान की कृपा से समझ में भी आ सकती है। और निश्चय रखिए कि भाई हमें ये लगभग एक साल तक भगवत गीता का कोर्स जो है वो कंप्लीट करना है, चाहे कोई भी रुकावट आए हमें निश्चित रूप से इसको समझना है और अपने जीवन में उतारने का प्रयास करना है। कार्यक्रम का प्रेरणा मुख्य रूप से इस्कॉन संस्था के संस्थापक आचार्य श्रील एसी भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद जी से है और उन्हीं की इस भगवत गीता यथारूप को जिसको हम एक पाठ्य पुस्तक के रूप में ले रहे हैं, उसी के बेसिस पर हम ये कोर्स पढ़ रहे हैं। आप अपनी आध्यात्मिक शंकाओं के बाद, कक्षा के बाद भी संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर मेरा नंबर उपलब्ध है और आप जब भी अपनी शंकाओं के साथ समाधान के लिए मुझसे संपर्क करेंगे तो निश्चित रूप से आपको कोई ना कोई उत्तर मैं यथाशक्ति देने का भरपूर प्रयास करूँगा। <clears throat> तो आज का कार्यक्रम हम आरंभ करते हैं। आज के कार्यक्रम की एक छोटी सी विषय सूची है। आज का जो कार्यक्रम है वो सीधा सीधा डायरेक्टली भगवत गीता से नहीं लिया गया है। इसमें हम कोई श्लोकों की बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। और अध्याय दो पर ये जिसमें कि भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को आत्मा के बारे में सूचित किया है, बात आत्मा के बारे में बताया है, उसी विषय को हम एक तरीके से व्यवहारिक रूप से या एक जनरल तरीके से आज हम समझने का प्रयास करेंगे कि यदि भगवत गीता के जो श्लोक हैं उसके उसके बाहर आम ज़िंदगी में यदि हम आत्मा को समझना चाहें तो हम कैसे समझ सकते हैं। तो इसमें जो तर्कों का जो स्तर होगा वो विशेष रूप से ऐसा नहीं होगा कि हम भगवत गीता से कोई श्लोक लेंगे और कहेंगे कि चूंकि ये भगवत गीता में लिखा गया है इसलिए हम समझते हैं कि ये आत्मा होती है या शरीर और आत्मा अलग होती है। उस तरह का हम तर्क ज़्यादातर जगहों पर नहीं लेंगे। तो यहाँ पर जो तर्क हम लेंगे वो विशेष रूप से सामान्य तर्कों के माध्यम से, आधुनिक विज्ञान इस विषय में क्या कहता है उस माध्यम से, थोड़ा बहुत जनरल नॉलेज के माध्यम से इस इस तरह से हम आत्मा और अन्य विषयों के बारे में आज समझने का प्रयास करेंगे। तो जो विषय सूची आज के इस कार्यक्रम की है वो इस प्रकार है। सबसे पहले हम समझेंगे कि हमारी स्थायी और अस्थायी पहचान क्या है, परमानेंट आइडेंटिटी और टेम्परेरी आइडेंटिटी, इन दोनों में क्या अंतर है। फिर शरीर और आत्मा के अंतर को समझने के लिए दो एग्जाम्पल्स, दो एनालॉजीज जिसे हिंदी में उपमाएं कहते हैं, उन दो उपमाओं के माध्यम से हम वो अंतर को समझने का प्रयास करेंगे। हमारे वास्तव में कितने शरीर हैं? शायद कभी आपने इस बात पर गौर ना किया हो, ध्यान ना दिया हो, तो इस बात पर भी हम थोड़ी चर्चा करेंगे कि हमारे वास्तव में शरीर कितने हैं। शरीर के जो अलग-अलग प्रकार हैं उनको समझने के लिए कुछ दो तीन उपमाओं का प्रयोग करके हम उनकी गहराई में जाने का प्रयास करेंगे। क्या आत्मा का अस्तित्व है, इसका कोई प्रमाण है, या सिर्फ हमें भगवत गीता जैसे ग्रंथों के माध्यम से ही इसको समझना चाहिए? क्या भगवत गीता के बाहर भी कोई इस प्रकार के प्रमाण हमको देखने को मिलते हैं, सुनने को मिलते हैं, जिससे हमारा इस बात पर विश्वास गहरा हो सके कि वास्तव में आत्मा का अस्तित्व है? और कई बार लोग आत्मा के संबंध में जब वो भगवत गीता पढ़ते हैं और अपने इस आधुनिक ज्ञान के कारण वो जल्दी से आत्मा के सिद्धांत के बारे में या आत्मा के जो कॉन्सेप्ट के बारे में या तत्व के बारे में विश्वास नहीं कर पाते हैं, तो इसी से संबंधित वो अक्सर कई प्रश्न पूछते हैं। तो ऐसे ही कुछ प्रश्नों का हम आज यहाँ पर चार पांच प्रश्नों की थोड़ी सी छोटी सी संक्षेप में चर्चा करेंगे। और आत्मा का ज्ञान मेरे लिए आवश्यक क्यों?
इस बात का इतना प्रचार क्यों किया जा रहा है कि भाई हम इस अंतर को समझें कि हम शरीर नहीं हैं, हम आत्मा हैं। इस जानकारी का, इस ज्ञान का मेरे सामान्य जीवन में क्या मतलब है, इसका मैं, मुझे क्या लाभ है, मैं इस बात को क्यों समझूं कि आत्मा और शरीर अलग है, तो आत्मा के ज्ञान मेरे लिए आवश्यक क्यों है, इस बात पर भी हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम आज इस विषय पर अपना पहला जो टॉपिक है कि हमारी स्थायी व अस्थायी पहचान। स्थायी का मतलब है परमानेंट और अस्थायी का मतलब है टेम्परेरी। कि हमारी टेम्परेरी पहचान क्या है, आइडेंटिटी क्या है और हमारी परमानेंट आइडेंटिटी क्या है, <clears throat> उस पर थोड़ी सी चर्चा करने का प्रयास करेंगे। देख देखिए यहाँ स्क्रीन पर आ, मैंने यहाँ अस्थायी पहचान के बारे में दो तीन बुलेट पॉइंट लिखे हैं और पहले बुलेट में मैंने ये समझाने का प्रयास किया है कि पहचान वास्तव में अस्थायी पहचान की परिभाषा क्या है। जो पहचान किसी वस्तु या व्यक्ति के संबंध में बताई जाए उस पहचान को अस्थायी पहचान कहा जा सकता है। उसका हम उदाहरण देते हैं। उदाहरण क्या, अगर आपसे पूछा जाए कि आपकी पहचान क्या है, आपकी आइडेंटिटी क्या है, तो संभवतः आप अपना नाम बता सकते हैं कि भाई मेरा नाम अंबिका शर्मा है, या मेरा नाम आकांक्षा शर्मा है, या मनीष है, या राजेश है। इस प्रकार से आप बता सकते हैं कि भाई ये मेरी पहचान है, लोग बाग मुझे इस नाम से जानते हैं तो ये मेरी पहचान है। फिर आप ये कह सकते हैं कि भाई मेरी पहचान एक भारतीय है, मैं एक भारतीय व्यक्ति हूँ, या मैं एक अमरीकी व्यक्ति हूँ, या मैं एक ऑस्ट्रेलिया देश का नागरिक हूँ। तो नागरिकता भी एक पहचान का आ, साधन हो सकती है। इसी प्रकार से आप कह सकते हैं कि मैं डॉक्टर हूँ, या इंजीनियर हूँ, या वैज्ञानिक हूँ, या गृहिणी हूँ। आप अपने व्यवसाय से भी अपनी पहचान बता सकते हैं। इसी तरह से परिवार, कि भाई मैं तो किसी का पिता हूँ, या मैं तो आ, किसी फलाने व्यक्ति का पुत्र हूँ, या किसी की पत्नी हूँ, या किसी की पुत्री हूँ। इस प्रकार से आप परिवार के माध्यम से भी अपनी पहचान बता सकते हैं। धर्म, मैं हिंदू हूँ, मैं मुसलमान हूँ, मैं सिख हूँ, ईसाई हूँ, मैं स्त्री हूँ, पुरुष हूँ, मैं गरीब हूँ, मैं अमीर हूँ। इस प्रकार से अपनी पहचान बनाने के कई कई तरीके आप देखते हैं कि हम सामान्य जीवन में अपनी पहचान बताते हैं। लेकिन इन सभी पहचानों को मैंने यहाँ पर अस्थायी पहचान की श्रेणी में रखा है। क्यों रखा है? क्योंकि ये सब जो है वो समय, परिस्थिति, देश और काल के अनुसार ये बदल सकती हैं। कैसे? आप अपना नाम बदल सकते हैं।
आप, आप आपका नाम बदला जा सकता है लेकिन आप नहीं बदलेंगे। तो नाम आपकी पहचान आवश्यक है लेकिन नाम आपकी अस्थायी पहचान है। इसके साथ साथ नागरिकता, आप अपनी नागरिकता भी बदल सकते हैं। आप में से कई लोग ऐसे हैं जो पहले शायद भारत में रहते हों, लेकिन अब कहीं किसी दूसरे देश के नागरिक बन गए हों। व्यवसाय भी बदला जा सकता है। कई बार कुछ लोग इंजीनियरिंग का व्यवसाय करते हैं, लेकिन बाद में राजनीति में चले जाते हैं या आ, किसी समाज सेवा के कार्य में चले जाते हैं। परिवार, एक स्त्री जो है जो अपने पिता के घर में जन्म लेती है, बाद में जब उसका विवाह हो जाता है तो उसका परिवार दूसरा कहलाया जाने लगता है, तो परिवार भी बदला जा सकता है। धर्म का परिवर्तन भी हो सकता है। आजकल तो यहाँ तक कि लिंग परिवर्तन भी संभव है और कोई व्यक्ति आज धनी है कल निर्धन हो जाए, या आज निर्धन है कल धनी हो जाए, ऐसा संभव है। तो ये सारी की सारी जो हमारी पहचाने हैं ये वास्तव में अस्थायी पहचाने हैं, मतलब टेम्परेरी हैं। इसी प्रकार से भगवत गीता में हम देखते हैं कि अर्जुन की भी कुछ पहचानें थीं और कुछ आइडेंटिटीज थीं। जैसे अर्जुन अपने आप को क्षत्रिय के रूप में भी देख रहा था कि मैं वास्तव में युद्ध करूँ या ना करूँ, तो वहाँ वो अपने आप को क्षत्रिय के रूप में देख रहा था। लेकिन वह अपने आप को एक पौत्र के रूप में भी देख रहा था, एक शिष्य के रूप में भी देख रहा था। वह भीष्म पितामह को के अपने को अपना अपना दादा समझता था और उनके पौत्र के रूप में अपनी पहचान कर रहा था। इसी तरह से एक द्रोणाचार्य के शिष्य के रूप में भी वह अपनी पहचान कर रहा था। तो अर्जुन के साथ जो धर्म संकट था वो इन दो पहचानों के बीच में था कि वो क्षत्रिय होने के नाते युद्ध करे या पौत्र और शिष्य होने के नाते अपने बड़े बुजुर्गों का आदर सम्मान करे, उनकी, उन पर हाथ ना उठाए, उन पर शस्त्र ना चलाए। तो इन दोनों जो उसकी जो पहचाने थी, जो आइडेंटिटीज थी, जो उसके जो ये दो धर्म जो उसके साथ जुड़े हुए थे, इनमें जब आपस में जो क्लैश पैदा हुआ, आपस में वो जो टकराव पैदा हुआ, उसकी वजह से हम देखते हैं कि भगवत गीता जैसा ग्रंथ का वो एक बेसिस बना। <clears throat> लेकिन यहाँ मूल विषय ये नहीं है कि अर्जुन की पहचानों के बीच में टकराव हुआ या नहीं हुआ। कहने का भाव ये है कि हमारी एक अस्थायी पहचान है और हमारी अस्थायी कई तरीके से ये जो है वो पहचाने हो सकती हैं, कई तरह की आइडेंटिटीज हमारी हो सकती हैं, लेकिन ये सारी की सारी जो आइडेंटिटीज हैं वो टेम्परेरी हैं। चलिए, यहाँ पर डिस्कशन पूरा करने के बाद हम ये इस बात पर चर्चा करते हैं कि क्या हम, हमारी ये जो पहचाने हैं जो हमारे शरीर से जुड़ी हुई हैं, हमारा जो ये शरीर है, जो ये जो पहचाने हैं, जो आइडेंटिटीज हैं जो हमारे शरीर से जुड़ी हुई हैं, तो क्या वास्तव में हम अपना शरीर हैं? इस बात को हम थोड़ा सा एक सामान्य दृष्टिकोण से बिना किसी गीता, भागवत, रामायण आदि जैसे ग्रंथों की सहायता लेते हुए थोड़ा आधुनिक विज्ञान का दृष्टिकोण इसमें मिलाते हुए समझने का प्रयास करेंगे।
तो आधुनिक विज्ञान भी इस बात को मानता है कि लगभग सात वर्ष में हमारे शरीर में उपस्थित जितने भी सेल्स हैं या जितने भी अवयव हैं, छोटे, बड़े, जितने भी अवयव हैं, वो सारे के सारे बदल जाते हैं। लगभग सात वर्ष में ये सारे के सारे जो हम, सात वर्ष पूर्व हमारे शरीर में जो कोशिकाएँ थी, सेल्स थे जितने भी ये मॉलिक्यूल्स थे, ये सारे के सारे सात वर्ष में पूर्ण रूप से बदल जाते हैं। लेकिन क्या वास्तव में हम बदलावा अनुभव करते हैं? नहीं, हम वास्तव में बदलावा अनुभव नहीं करते। भीतर से जो हम एक व्यक्ति के रूप में हम एक जो चेतना हमारी होती है, उस चेतना के रूप में हम अपनी चेतना में कोई परिवर्तन अनुभूति नहीं करते। हालाँकि हमारा जो शरीर है वो बचपन से लेके वृद्धावस्था तक वो बदलता रहता है, उसमें बदलाव आते रहते हैं। और आधुनिक विज्ञान भी, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सात वर्ष के अंतराल में उसमें उपस्थित जितने भी मॉलिक्यूल, सेल्स वगैरह हैं, वो सारे के सारे बदल जाते हैं। <clears throat> तो यहाँ हमने देखा कि हमारी जो पहचाने हैं शरीर के शरीर के माध्यम से, जिसको हम कभी-कभी कोई नाम दे देते हैं, कोई नागरिकता बताने लगते हैं, उस शरीर से हम किसी व्यवसाय को जोड़ने लगते हैं, उस शरीर को किसी परिवार का हिस्सा मानने लगते हैं, उस शरीर को किसी धर्म का विशेष का हम उसे मानने लगते हैं, या एक पर्टिकुलर लिंक के रूप में हम उसे जानने लगते हैं, या धनी है या निर्धन है, इस तरह से जानने लगते हैं। तो आधुनिक विज्ञान के हिसाब से भी यदि हम देखा जाए तो ये जो शरीर है हमारा, ये वास्तविक हमारी स्थायी पहचान नहीं है, बल्कि एक अस्थायी पहचान है। <clears throat> थोड़ा सा हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि कभी हम यदि अपने शरीर की कीमत को निकालना चाहें, मूल्यांकन करना चाहें कि हमारी शरीर की कीमत क्या है। जैसे कई बार लोग बाग अपने घर की कीमत का अंदाजा लगाते हैं, फर्नीचर कितना है, गाड़ी कितनी, गाड़ी कितने की है। कई बार उस उस प्रकार से ये अलग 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 समय पर लोग बाग अपने इन इन प्रॉपर्टीज का मूल्यांकन करते हैं। तो क्या कभी आपने सोचा है कि हमारा ये जो शरीर है, इनमें ये जो घटक हैं, जो अवयव हैं, जिनसे ये शरीर बना है, वास्तव में इन घटकों को अगर हम शरीर में अलग-अलग कर लें तो वास्तव में कितनी कीमत है हमारे शरीर की? तो देखें तो एक वैज्ञानिक हैं जिन्होंने इस बारे में विशेष रूप से अध्ययन किया और ये जानने का प्रयास किया कि हमारा शरीर में जो बनावट है इसकी, उसमें क्या-क्या है। तो उसने पाया कि इसमें लगभग ढाई किलो कैल्शियम है, साढ़े सात सौ ग्राम फॉस्फेट है, ढाई सौ ग्राम पोटेशियम है, 170 ग्राम सल्फर है, 30 ग्राम मैग्नीशियम, आयरन, कॉपर और आयोडीन है। तो यदि मार्केट के हिसाब से, बाजार के हिसाब से इस सब केमिकल्स का यदि कीमत निकाली जाए तो वो कीमत मात्र 120 रुपए आती है।
तो आपका शरीर, मेरा शरीर, हम सबका शरीर जिसमें लगभग ये सब घटक मौजूद हैं, तो क्या हम ये समझें कि हमारे शरीर की कीमत मात्र केवल 120 रुपए है? जी नहीं, क्योंकि हम इस बात को एक अनुभव से समझ सकते हैं कि वास्तव में इस शरीर की कीमत 120 रुपए से कहीं अधिक मूल्य की है। और इसको एक उदाहरण के रूप से आ, मैं आपको समझाना चाहूँगा कि यदि आपका कोई बड़ा ही निकट का संबंधी है और वो एक करोड़ों रुपए की एक कार में, एक गाड़ी में, एक वाहन में वो कहीं सफर कर रहा है और किसी दुर्भाग्यवश यदि उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाए या दुर्घटनाग्रस्त हो जाए, तो और आप जैसे उस मौके पर पहुँचे उसको संभालने के लिए, उसको देखने के लिए, तो क्या आप पहले गाड़ी को संभालेंगे या अपने निकट के संबंधी को संभालेंगे? गाड़ी तो करोड़ों रुपए की है और आपका संबंधी मात्र 120 रुपए का, लेकिन आप 120 रुपए की जो वो जो शरीर है, उस शरीर के बीच में जो एक मूल्यवान वस्तु वहाँ पर उस शरीर के अंदर जो उपस्थित है, सबसे पहले आप उस शरीर में जो मूल्यवान वस्तु है पहले उसको संभालेंगे। तो वह मूल्यवान वस्तु जिसको हम संभालना चाहते हैं, बशर्ते कि वो जो गाड़ी जिसमें वो सफर कर रहा था वो करोड़ों रुपए की है, तो वह अमूल्य वस्तु और कुछ नहीं, उसी को हम एक आत्मा या हमारी आत्मा बोलते हैं। तो अध्याय दो में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को उसकी स्थायी पहचान के बारे में ही जागृत कराते हैं। उसको वह बताते हैं कि क्षत्रिय के रूप में तुम्हारा कर्तव्य और एक परिवार के सदस्य के रूप में जो तुम्हारा कर्तव्य है, ये जो तुम्हारी जो पहचाने हैं, क्षत्रिय की जो पहचान है और ये जो परिवार के सदस्य के रूप में जो पहचान है, ये वास्तव में जो पहचाने हैं ये तुम्हारे शरीर से संबंधित हैं। लेकिन इस शरीर के अंदर जो एक शाश्वत चेतना का जो कण बैठा हुआ है, जिसको हम आत्मा कहते हैं, वास्तव में वह जो आत्मा है वह तुम्हारी शाश्वत पहचान है। वो पहचान तुम्हारी कभी नहीं बदलती, भले ही तुम्हारा शरीर बदल जाए, भले ही तुम्हारा परिवार बदल जाए, तुम्हारा नाम बदल जाए, तुम्हारा लिंग बदल जाए, तुम्हारी जाति बदल जाए, धर्म बदल जाए, कुछ भी बदल जाए, लेकिन वो जो एक मूल रूप से जो तुम्हारे शरीर के भीतर जो एक चेतना का कण है, जिसे हम आत्मा कहते हैं, वो तुम्हारी स्थायी पहचान है। इसी तरह से उसकी स्थायी पहचान आत्मा को बताकर भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को निष्काम कर्मयोग करने का उपदेश देते हैं, क्योंकि ऐसी स्थिति में निष्काम कर्म करना या क्षत्रिय का धर्म निभाने में वास्तव में वो अपने आत्मा का जो उसका धर्म है, जिसका मतलब है ऐसा कर्म करना जिससे कि आत्मा भगवान के निकट पहुँच सके, इसलिए वह उसको वहाँ पर निष्काम कर्म को वहाँ पर अन्य किसी सकाम कर्म के के कंपैरिजन में उसको वह अधिक मूल्यवान वहाँ पर उसको समझाते हैं। <clears throat> चलिए, अब हम शरीर और आत्मा के अंतर को समझने के लिए दो उपमाओं का सहारा लेते हैं कि हम इस इस अंतर को वास्तव में कैसे समझ सकते हैं एक व्यवहारिक ज्ञान से, ज्ञान के माध्यम से। हमारे इस्कॉन संस्था के ये जो संस्थापक आचार्य हैं एसी भक्तिवेदांत श्रील प्रभुपाद, उन्होंने आत्मा के इस विज्ञान को समझने के ऊपर बहुत ही अधिक बल दिया है। मान लीजिए कोई भी कक्षा या कोई भी प्रवचन वे किसी उत्सव के अवसर पर करते, उदाहरण के रूप में मान लीजिए राधा अष्टमी का कोई उत्सव चल रहा है, तो वे जब भी कोई उस उत्सव पर यदि कोई प्रवचन करते तो शुरुआत में वे कहते कि भाई आज बड़ा ही पुनीत अवसर है, पावन अवसर है, राधा अष्टमी का दिन है, और फिर उस प्रवचन में मुख्य रूप से वह आत्मा और शरीर के अंतर को समझाने का प्रयास करते। क्योंकि प्रभुपाद जी के माध्यम, प्रभुपाद जी के प्रवचनों को यदि हम सुने तो उन्होंने इस बात पर बहुत अधिक बल दिया है कि जो प्राणी है, जो जीव है, वो इस अंतर को भली भांति समझें, क्योंकि आध्यात्मिक जीवन का वास्तव रूप से यही एक आधार है। इसीलिए इस बात पर उन्होंने काफी अधिक बल दिया है। और ये जो उपमाएँ मैं आपको यहाँ दे रहा हूँ, ये प्रभुपाद जी ने ही इस प्रकार की उपमाएँ अपने प्रवचनों में और अपनी पुस्तकों में दी हैं। तो पहली उपमा प्रभुपाद जी जो देते हैं वो एक तोते की और एक पिंजरे की है। तो एक तोता जो है वो एक सोने के पिंजरे में कैद है, और उस पिंजरे की और उस तोते की जो मालकिन है, जो आप इस चित्र में देख सकते हैं, वो चूँकि पिंजरा जो है वो सोने का है, तो नित्य प्रति वह यह प्रयास करती रहती है कि वो जो सोने का पिंजरा है उसे अच्छी तरह से चमकाए। <clears throat> और उस पिंजरे का वो इतना ख्याल रखती है, इतना ख्याल रखती है कि कई बार वो तोते को भोजन देना ही भूल जाती है। तो यदि हम पिंजरे को ही चमकाते रहेंगे और पक्षी को भूल जाएँगे तो क्या होगा? तोता एक दिन या जो पक्षी है वो मर जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर जो तोता है वो आत्मा का आ, के रूप में बताया गया है और जो पिंजरा है वो एक शरीर के रूप में बताया गया है। तो पिंजरे की अहमियत है, पिंजरे की कीमत है, लेकिन वास्तव में पिंजरे की अहमियत जब तक ही है जब तक तोता उसके अंदर उपस्थित है। तो इसी प्रकार से हमारे शरीर की भी अहमियत है, लेकिन उस शरीर की अहमियत या उसकी जो इम्पोर्टेंस है वो जभी तक है जब तक उसके अंदर आत्मा है। जैसे ही आत्मा शरीर से चली जाती है तो हम उस शरीर को या तो जला देते हैं या कहीं दफना देते हैं। तो प्रभुपाद जी इस बात का उदाहरण अक्सर अपनी पुस्तकों में दिया करते हैं कि हमें अपने जीवन में इस बात को समझना चाहिए कि आत्मा और शरीर में अंतर है। शरीर से अधिक जो मूल्यवान वस्तु है वो हमारी आत्मा है और हमें वास्तव में शरीर को चमकाने की बजाय आत्मा को चमकाने में अधिक ध्यान देना चाहिए।
इसके अलावा प्रभुपाद जी एक अन्य उपमा भी देते हैं और वो है कार और ड्राइवर की। तो कार और ड्राइवर की उपमा वे कंपैरिजन करते हैं, वे तुलना करते हैं शरीर और आत्मा से। तो यहाँ कार की तुलना की गई है शरीर से और आत्मा की जो तुलना की गई है वो ड्राइवर से। अब आप देखिए कि कार और शरीर में कितनी समानताएँ हैं। कार में हेडलाइट होती है जो आपको रास्ता दिखाती है, इसी तरह से शरीर में आँखें होती हैं जो आपको देख, देखने के लिए आपको सहायता करती हैं। कार में एक हॉर्न होता है जिससे ध्वनि प्रकट की जाती है। इसी प्रकार से शरीर में गला होता है जिससे एक ध्वनि प्रकट की जाती है। कार को चलने के लिए पहियों का सहारा लेना पड़ता है, शरीर को चलने के लिए पैर का सहारा लेना पड़ता है। कार में यदि ईंधन डालना हो तो आप पेट्रोल डालते हैं और शरीर में यदि ईंधन डालना हो तो आप भोजन डालते हैं। लेकिन इन सब वस्तुओं के अलावा, इन सब बातों के अलावा कार में यदि ड्राइवर ना हो और शरीर में यदि आत्मा ना हो तो ना तो ड्राइवर के बिना कार चल सकती है और ना शरीर के बिना आत्मा चल सकती है। तो प्रभुपाद जी ने ये कार और शरीर का और कार और ड्राइवर का उदाहरण देते हुए यह बताया है कि कार, कोई भी कार, कोई भी बड़े से बड़ा यंत्र जब तक नहीं चल सकता, जब तक कोई व्यक्ति उसको चलाए नहीं। यदि आप एरोप्लेन भी देखें या हवाई जहाज़ भी देखें, इतना विशालकाय जो हवाई जहाज़ होता है, बिना किसी मनुष्य की सहायता के वह नहीं चल सकता। आजकल आप कह सकते हैं कि भाई पायलट के बिना भी हवाई जहाज़ उड़ाए जा सकते हैं, लेकिन यदि रिमोट कंट्रोल भी अगर आपको करना है तो कोई ना कोई बटन तो आपको वहाँ भी दबाना ही पड़ेगा और वो बटन कौन दबाएगा? कोई ना कोई मनुष्य ही उसको दबाएगा। तो इसलिए आत्मा के बिना शरीर का कोई मूल्य नहीं, ये बात बार बार प्रभुपाद जी अपने व्याख्यानों में, अपने प्रवचनों में हमें समझाने का प्रयास करते हैं, ताकि जीवन में हमें अपने दृष्टिकोण में बदलाव करने में सहायता मिले। हम इस बात को समझ सकें कि वास्तव में शरीर में महत्वपूर्ण या मूल्यवान अधिक क्या है, आत्मा या शरीर। <clears throat> तो पिछले उपमा में हमने देखा कि प्रभुपाद जी ने ये उपमा दी है कि कार और ड्राइवर की तो ये जो उपमा है, इसका एक छोटी सी झलक हमें भगवत गीता में भी मिलती है, जहाँ पर शरीर को यंत्र के रूप में बताया गया है। तो अठारहवें अध्याय के इकसठवें श्लोक में भगवान कहते हैं, ईश्वर सर्वभूतानां हृदय अर्जुन तिष्ठति, भ्रामयन सर्वभूतानि यंत्र रूढ़ानि मायया। अर्थात, हे अर्जुन, परमेश्वर प्रत्येक जीव के हृदय में स्थित हैं और भौतिक शक्ति से निर्मित यंत्र में सवार की भांति बैठे समस्त जीवों को अपनी माया से भरमा रहे हैं। तो खैर, इस श्लोक का पर चर्चा हम जब अठारहवां अध्याय पढ़ेंगे तब करेंगे। लेकिन यहाँ पर जिस परिप्रेक्ष्य में इसको मैंने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है वो ये है कि यंत्र रूढ़ानी माया। तो भगवत गीता में भी शरीर को एक यंत्र बताया गया है, जिसमें जो जीव है वो एक सवार की भांति या एक ड्राइवर की भांति वहाँ पर बैठा हुआ है। अब हम इस विषय पर चर्चा करते हैं कि हमारे कितने शरीर हैं। तो आप में से कई भक्त हो सकता है इस बात पर अचंभा करें कि भाई शरीर भी कई हैं, हमें तो लगता था शायद हमारा एक ही शरीर है, लेकिन आज हम देख, देखने का प्रयास करेंगे कि हमारे कितने शरीर हैं। तो ये बात हम समझने का प्रयास करेंगे कि कितने शरीर हैं। यहाँ पर हमने बताया है कि हमारे वास्तव में तीन शरीर हैं। एक तो हम वास्तविक रूप से हम स्वयं हैं और बाकी जो दो शरीर हैं वो हमारे ऊपर एक आवरण की तरह है, एक कवरिंग की तरह है। तो ये शरीर कौन-कौन से हैं? पहला है स्थूल शरीर। स्थूल शरीर मतलब ग्रॉस बॉडी, जो ये हम हार्ड मास का अपना जो शरीर देखते हैं, जिसको हम हाथ लगा सकते हैं, इसको हम स्थूल शरीर बोलते हैं। तो ये जो शरीर है ये बना हुआ है पाँच अवयवों से, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। उसके विपरीत इस शरीर के भीतर एक और आवरण है जिसको हम सूक्ष्म शरीर कहते हैं, यानी कि अंग्रेजी में सटल बॉडी। और ये जो शरीर है ये बना होता है मन, बुद्धि और अहंकार से। तो स्थूल शरीर पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, और सूक्ष्म शरीर मन, बुद्धि और अहंकार। और तीसरा है आध्यात्मिक शरीर। आध्यात्मिक शरीर यानी कि आत्मा, यानी कि जो वास्तविक रूप से हम हैं उसको हम आध्यात्मिक शरीर या हम आत्मा बोलते हैं। और ये आध्यात्मिक शरीर बना होता है सत, चिद और आनंद से। तो यहाँ आप इस चित्र में देख सकते हैं कि बाहरी जो ये आवरण है जो हल्के नीले रंग से दिखाया गया है, यह है स्थूल शरीर, जो जल, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश से बना है। उसके भीतर जो है वो तीन और एक तरीके से आवरण है, जिनको हम अहंकार, मन और बुद्धि कहते हैं। और उन सब इन इन आवरणों के बीच जो एक आध्यात्मिक शरीर है या जो आध्यात्मिक चेतना का जो कण है जिसे हम आत्मा कहते हैं, वो सबसे भीतर वहाँ पर उपस्थित है। तो हम ये समझ सकते हैं कि हमारे वास्तव में कितने शरीर हैं। हमारे आ, हमारे से संबंधित वास्तव में तीन शरीर हैं। एक उनमें से हम स्वयं हैं और दो हमारे उस शरीर के ऊपर, आध्यात्मिक शरीर के ऊपर आवरण के समान है। <clears throat> अब शरीर के इन प्रकारों को समझने के लिए तीन उपमाएँ आपके सामने मैं प्रस्तुत करना चाहूँगा, जिससे कि ये जो तत्व है, ये जो कॉन्सेप्ट है, आपको भली भांति क्लियर हो जाए। पहला जो उपमा जो दी गई है, वो दी गई है एक थ्री पीस सूट की तरह। जैसे पुरुष लोग भारत में अच्छे अवसरों पर सूट इत्यादि पहनकर सजते हैं तो थ्री पीस सूट की उपमा यहाँ दी गई है। इसमें ये जो बाहर ऊपर जो एक मोटा कोट है, इसको स्थूल शरीर की उपमा दी गई है और भीतर जो एक ये शर्ट है, उसको सूक्ष्म शरीर जो मन, बुद्धि और अहंकार है और भीतर जो बनियान जो पहना जाता है या वेस्ट जिसे बोलते हैं अंग्रेज़ी में, उसको आत्मा कहा जा सकता है। कहने का भाव ये है कि ये तीन लेयर हैं, जिनमें एक लेयर के ऊपर दूसरी लेयर दूसरी लेयर के ऊपर तीसरी लेयर, एक आवरण के ऊपर दूसरा आवरण, दूसरे आवरण के ऊपर तीसरा आवरण। तो इस उपमा से हम आ, हम अपने अपने साथ जो जुड़े हुए विभिन्न प्रकार के जो शरीर हैं उनको समझ सकते हैं। अगली उपमा जो दी गई है, जो संभवतः आधुनिक जगत के जो छात्र हैं, आधुनिक जगत के जो पुरुष और स्त्री हैं, उनको विशेष रूप से अधिक इस चीज को समझने में सहायता होगी। तो ये यहाँ पर दूसरी जो उपमा दी गई है वो दी गई है कंप्यूटर की। कंप्यूटर में जो एक बाहरी खोल होता है जिसको आप उठा सकते हैं, जिसमें आप बटन दबा सकते हैं और इसके साथ स्क्रीन होता है, अलग-अलग तरह के जो उपकरण होते हैं उसको जिसको हार्डवेयर कहा जाता है, उसको उपमा दी गई है स्थूल शरीर की। और उस कंप्यूटर के भीतर जो सॉफ्टवेयर चलता है, जिससे आप अलग-अलग कार्य उसके कंप्यूटर के माध्यम से कर सकते हैं, उसे उपमा दी गई है सूक्ष्म शरीर की। ये सूक्ष्म होता है, ये इसको आप हाथ नहीं लगा सकते कि यदि आप जैसे मोबाइल फोन के अंदर जो एप्लीकेशन है उनको यदि आप उपयोग में लाएँ तो उसे आप हाथ नहीं लगा सकते। आपके हाथ में मोबाइल फोन रहता है, लेकिन मोबाइल फोन के भीतर जो एप्लीकेशंस हैं आप उनको नहीं हाथ लगा सकते, तो इसलिए उसको सूक्ष्म कहा गया है। और आत्मा का जो यहाँ पर कंपैरिजन किया गया है वो किया गया है बिजली से। तो यदि उस कंप्यूटर में या उस फोन में बिजली ना हो या करंट ना हो तो वो नहीं चल सकता। इसी तरह से आत्मा भी हमारे शरीर में एक प्रकार से करंट का ही काम करती है। <clears throat> तीसरी उपमा आज हम यहाँ पर देखते हैं जो उपनिषद से ली गई है। ये उपमा जो ली गई है ये ली गई है एक रथ की, जिसमें कि पाँच घोड़े लगे हुए हैं। और यहाँ हम देख सकते हैं कि ये जो पाँच घोड़े हैं ये पाँचों इंद्रियाँ हैं। पाँच इंद्रियाँ कैसे? आँख, नाक, ये समझिए कान, मुँह और जिह्वा, <clears throat> त्वचा, माफ कीजिए, त्वचा और मुँह, जिह्वा।
इसी प्रकार से ये पाँच प्रकार के जो घोड़े हैं, ये पाँच इंद्रियाएँ हैं। आ, आ, लगाम जो इस रथ में हम देख सकते हैं वो एक आ, मन के मन के समान है। और इस रथ में जो सारथी है, ये जो ड्राइवर है, इसकी तुलना की गई है बुद्धि से। इस रथ के अंदर जो यात्री सवार कर रहा है, यहाँ ये जो यात्री बैठा हुआ है, उसकी तुलना की गई है एक आत्मा से। और ये जो पूरा का पूरा जो ये रथ है, इसको मनुष्य का एक शरीर बताया गया है। तो आप देख सकते हैं कि यदि इंद्रियाँ जो ये आँख, नाक, कान, त्वचा और ये जो जीभ है, ये जो जिह्वा है, यदि ये जो पाँच घोड़े यदि ये नियंत्रण में रहते हैं तो जो जो मन के द्वारा, बुद्धि द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं, तो यदि ये नियंत्रण में रहते हैं तो इस जो जो इसमें यात्री जो सवार है उसकी यात्रा जो है बड़ी सुखद रहती है। लेकिन यदि ये जो घोड़े हैं ये अगर नियंत्रण से बाहर चले जाएँ तो इस यात्री की दुर्दशा संभव है। तो हम ये देखते हैं कि वास्तव में मन को यदि नियंत्रण, यदि इंद्रियों को नियंत्रण में करना है तो बुद्धि को हमें प्रबल बनाना होगा। उसी बुद्धि को प्रबल बनाते हुए हम इन घोड़ों को या इंद्रियों को नियंत्रण में रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जैसे कि हमने बताया कि तीन प्रकार के शरीर हैं। पहला शरीर आपका स्थूल शरीर, तो स्थूल शरीर तो ये हो गया पूरा का पूरा रथ। उस रथ के अंदर ये जो घोड़े हुए और ये जो मन हुआ, मन, बुद्धि और अहंकार, ये हो गया हमारा सूक्ष्म शरीर। और भीतर ये जो आत्मा के रूप में ये जो पैसेंजर, जो ये यात्री इसमें बैठा हुआ है, वो हो गया हमारा आध्यात्मिक शरीर। तो ये तीन प्रकार की उपमाओं के द्वारा आप इस तत्व को, आत्मा के जो तत्व को, आत्मा की ये जो ज्ञान है उसको भली भांति समझ सकते हैं। अब हम थोड़ा सा अपने निजी अनुभव के अनुसार ये समझने का प्रयास करेंगे कि हम शरीर हमारा क्या है, मन हमारा क्या है और बुद्धि हमारी क्या है। तो ये एक छोटा सा दृष्टांत जो है वो मैंने लिया है यहाँ पर आपको समझाने के लिए। ये एक संवाद है जो एक छात्र की इंद्रियों के बीच में, उस छात्र के मन के बीच में और उस छात्र की बुद्धि के बीच में चल रहा है। और ये छात्र कौन सा है? ये छात्र वो छात्र है जो अपने एक परीक्षा की तैयारी में लगा हुआ है। दुर्भाग्यवश इस छात्र ने पूरा साल भर अपनी परीक्षा के लिए या अपने अध्ययन में बड़ा लापरवाही बरती और अब परीक्षा से एक दिन पहले वह देर रात तक पढ़ रहा है। सुबह के लगभग दो बज गए हैं और उसकी उसकी इंद्रियाँ क्या कहती हैं, उसका मन क्या कहता है और उसका उसकी बुद्धि क्या कहती है, ये हम थोड़ा सा जानने का प्रयास करेंगे। तो सुबह के दो बज रहे हैं, उस छात्र की आँखें कह रही हैं, अरे भाई मुझे बहुत भारीपन लग रहा है, अब मुझे वास्तव में बंद हो जाना चाहिए। लेकिन वहाँ पर मन क्या बोलता है? मन कहता है, कितनी देर हो गई है, मैं थक गया हूँ और अब सो जाना चाहिए। बुद्धि, उस छात्र की बुद्धि क्या कहती है? बुद्धि कहती है, अरे मूर्ख, तू सारा साल सोया है, अगर अब भी नहीं पढ़ेगा तो निश्चित रूप से फेल हो जाएगा। तो ये संवाद चल रहा है आँखों, मन और उस छात्र की बुद्धि के दौरान। आधे घंटे बाद की स्थिति क्या है? मन कहता है, अरे भाई भगवान ने रातें किस लिए बनाई हैं? सारी दुनिया सो गई है, तू भी सो जा, चल हट, अब सो जा। बुद्धि कहती है, बस दो ही तो चैप्टर बाकी रह गए हैं, अगर ये पढ़ लेगा तो भले आदमी पास हो जाएगा। इस प्रकार से मन और बुद्धि में ये द्वंद्व चल रहा है। अभी देखते हैं कि सुबह के तीन बज गए हैं और आधे घंटे बाद क्या स्थिति होती है। अब आँखें कहने लगी हैं, अब और सहन नहीं होता है, अब हम हड़ताल पे जा रही हैं, अब बहुत हो चुका। मन क्या कहता है, अगर अब भी नहीं सोया तो क्या परीक्षा में सोएगा क्या? बुद्धि कहती है अच्छा अच्छा ठीक है, सो जाता हूँ, पर सुबह सात बजे उठकर पढ़ लेना और वह सब देख लेना जो पढ़ा था, वरना फेल हो जाएगा। सुबह सात बजते हैं, अलार्म बजने लगता है, बुद्धि कहती है अलार्म बज रहा है, उठने का समय हो गया है, चलो उठो और पढ़ो। मन कहता है कितनी सर्दी है, बस दो मिनट और सो लूँ। तो आप इस तरह से देख सकते हैं कि एक व्यावहारिक अनुभव से ये जो भीतर हमारे जो ये द्वंद्व मन, बुद्धि और इंद्रियों के बीच में जो चलता है, इसको आप वास्तविक रूप से अनुभव कर सकते हैं, इसको समझ सकते हैं कि ये द्वंद्व जब चलता है तो हम समझ सकते हैं कि कौन सी आवाज कहाँ से आ रही है। जब भी वह आवाज हमें भगवान से दूर ले जाने की तरफ आती है तो समझ लीजिए कि अधिकतर अधिकांशतः वह आवाज मन से आती है। और जब भी कोई आवाज हमें भगवान की ओर ले जाने की ओर आती है तो समझ लेना चाहिए कि वह आवाज बुद्धि की तरफ से आ रही है। तो मन, बुद्धि और इंद्रियों में अंतर करने का एक छोटा सा यहाँ पर प्रयास मैंने किया है, आशा है आपको समझ में आया होगा। <clears throat> अब हम चर्चा को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। आधुनिक जगत में जहाँ पर लोग बाग स्कूल कॉलेजों में विज्ञान के छात्र होते हैं, फिजिक्स, बायोलॉजी, केमिस्ट्री और वैज्ञानिकों द्वारा की गई नई नई प्रकार की शोध, रिसर्च इत्यादि के माध्यम से वे अपने आसपास के चारों तरफ के जीवन का एक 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 मूल्यांकन करते रहते हैं और एक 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 परिकल्पना तैयार कर लेते हैं कि वास्तव में इस जीवन में इस तरह का आत्मा जैसी कोई चीज़ हमने तो कभी देखी नहीं है, हम कैसे उस पर विश्वास करें, इत्यादि इत्यादि इस प्रकार के तर्क वे लोग कर सकते हैं। तो यहाँ आज हम थोड़ा सा इस इस भाग में, अपने इस प्रवचन के इस भाग में इस बात को समझने का प्रयास करेंगे कि वास्तव में क्या आत्मा के अस्तित्व के कोई प्रमाण उपस्थित हैं। इनको हम थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे अलग अलग तरीकों से समझने का प्रयास करेंगे। और ये जो तीन तरीके हैं, वे हैं तर्क के माध्यम से, विज्ञान के माध्यम से और शास्त्र के माध्यम से। मुख्य रूप से मैं तर्क के माध्यम से और विज्ञान के माध्यम से आपको पहले बताना चाहूँगा। शास्त्र के माध्यम से वास्तव में हम भगवत गीता में एक बार देख चुके हैं, लेकिन शास्त्र के माध्यम से हम इस इस तत्व को, इस प्रमाण को एक नए दृष्टिकोण में देखने का प्रयास करेंगे। तो पहले तर्क। तर्क क्या है? मान लीजिए मैं कहता हूँ कि ये एक पेंसिल है, या ये मैं कहता हूँ कि ये मेरी पेंसिल है, और फिर मैं कहता हूँ कि ये मेरा फ़ोन है। तो इसका मतलब क्या है? जब मैं ये बात कहता हूँ कि ये मेरी पेंसिल है या ये मेरा फ़ोन है, मैं इस बात को मानता हूँ कि पेंसिल और फ़ोन मुझसे अलग हैं। है कि नहीं? तो इसी तरीके से जब मैं ये कहता हूँ कि ये मेरी उंगली है तो इसका क्या मतलब है कि मैं उंगली नहीं हूँ, उंगली वास्तव में मुझसे अलग है। तो तर्क के माध्यम से यदि हम देखें तो हम इस चीज़ को समझ सकते हैं कि जैसे यहाँ पर मैंने अपनी स्लाइड में लिखकर समझाने का प्रयास किया गया है, मेरा चश्मा है, मेरा फ़ोन है, मेरा शरीर है, पर मैं आत्मा हूँ। तो चश्मा, फ़ोन और शरीर वास्तव में किसका है? आत्मा का है। तो ये हम तर्क के माध्यम से समझ सकते हैं कि जब हम कोई भी चीज़ कहते हैं कि यह मेरा घर है, यह मेरा चश्मा है, यह मेरा फ़ोन है, यह मेरा शरीर है, तो हम इस बात को मान रहे हैं कि ये जो मेरा है ये वास्तव में किसका है, ये किसको किसको किस किसको बिलोंग करता है। तो वास्तव में ये जो भीतर जो आत्मा, जो चेतना का जो एक कण है आत्मा, ये सब चीज़ें उसको उससे ही संबंधित हैं। तो ये तो पहला तर्क हुआ आत्मा के अस्तित्व को समझने का। <clears throat> दूसरा तर्क, कई बार हम आ, किसी की आ, कब कभी किसी संबंधी की, किसी मित्र की, किसी परिजन की जब कभी मृत्यु हो जाती है तो हम क्या कहते हैं कि भाई वो व्यक्ति चला गया।
लेकिन वास्तव में कौन चला गया? वो शरीर तो सामने ही पड़ा रहता है। और यदि हम उस व्यक्ति का जब वह जीवित था और वह जीवित नहीं था, उसमें एक सेकंड पहले और एक सेकंड बाद में यदि उसके शरीर का यदि हम मूल्यांकन करें तो हम पाएँगे कि शरीर तो वास्तव में एक ही है, शरीर तो वास्तव में वहीं पर रखा हुआ है, तो वास्तव में कौन चला गया? तो हम इस बात को समझते हैं कि उस शरीर के भीतर जो एक प्राण शक्ति थी या उस भीतर उस शक्ति, उस शरीर के भीतर जो चेतना की जो एक शक्ति थी, चेतना का एक जो कण था, वास्तव में मृत शरीर में वह चेतना का कण अब अनुपस्थित है। तो जब हम कहते हैं कि वो चला गया तो हम वास्तव में कह रहे हैं कि जो उस शरीर के भीतर जो स्थित आत्मा था वो आत्मा चला गया। <clears throat> तो ये जो दो तर्कों के माध्यम से बड़े ही सामान्य से तर्क हैं, लेकिन इन तर्कों के माध्यम से जब हम थोड़ा सा ध्यान देते हैं, गौर करते हैं, तो हम समझ सकते हैं कि वास्तव में आत्मा का अस्तित्व है। अब हम थोड़ा और गहराई में जाएँगे और यहाँ पर हम आत्मा के अस्तित्व को प्रमाण को विज्ञान की सहायता से समझने का प्रयास करेंगे। वैज्ञानिकों को भी विशेष रूप से जो मेडिकल फ़ील्ड में जो बड़े-बड़े रिसर्चर्स हैं, उन्होंने भी इस बारे में उनको कई प्रमाण इस तरह के मिले हैं जिससे यह सूचित किया जा सकता है या यह समझा जा सकता है कि वास्तव में मृत्यु के बाद या इस शरीर के बाद भी जीवन संभव है। और ऐसा हम कैसे देख सकते हैं? यहाँ पर मैंने आपके लिए दो अंग्रेजी में दो टर्म्स यहाँ पर लिखे हैं। पहला तो मैंने लिखा है नियर डेथ एक्सपीरियंस और दूसरा लिखा है out of body experience. Short में इसको एनडीई भी बोला जाता है और आउट ऑफ़ बॉडी एक्सपीरियंस को ओबीई भी बोला जाता है। और मैं अब समझाने का आपको प्रयास करूँगा कि ये नियर डेथ एक्सपीरियंस और आउट ऑफ़ बॉडी एक्सपीरियंसेस क्या हैं। और ये जो शोध कार्य हैं या ये जो आ, आ, ये जो जानकारी मैं आपको इस स्लाइड के माध्यम से यहाँ पर आपको देने का प्रयास कर रहा हूँ, ये कोई ऐसा नहीं है किसी धर्म से संबंधित व्यक्ति ने इन सब चीज़ों के ऊपर कार्य किया है और अपने धर्म से संबंधित जो जानकारियाँ हैं उनको हमारे ऊपर समझाने का प्रयास किया है। जी नहीं, ये बिल्कुल भी कोई भी ऐसे व्यक्ति नहीं है जो जिसका किसी भी धर्म से, किसी संप्रदाय से, किसी जाति से कोई उसका संबंध हो। वास्तव में ये बड़े ही अनुभवी और बड़े ही पहुँचे हुए अपने फ़ील्ड में माने हुए डॉक्टर्स हैं, चिकित्सक हैं, शोधकर्ता हैं, जिन्होंने न जाने कितने इंटरव्यूज़ लेकर, न जाने कितने इस प्रकार के केस स्टडीज़ को गहराई से अध्ययन कर कर इस बात पर वे निष्कर्ष पर पहुँचे हैं कि नियर डेथ एक्सपीरियंस और आउट ऑफ़ बॉडी एक्सपीरियंस वास्तव में एक सत्य है। यहाँ तक कि अमेरिका जैसे देशों में International Association of Near Death Studies I A N D S आप गूगल करके सर्च कर सकते हैं। आई ए एन डी एस नाम की एक संस्था है जो हर साल एक कॉन्फ्रेंस का आयोजित करती है, जिसमें वे देश और विदेश से जिनको भी मृत्यु के निकट इस प्रकार के अनुभव हुए हैं उन अनुभवों को आपस में एक तरीके से बांटने के लिए, उनसे जानकारी एकत्रित करने के लिए कॉन्फ्रेंस का आयोजन करते हैं। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि अनुभव क्या है? <clears throat> तो नियर डेथ एक्सपीरियंस वास्तव में वह प्रक्रिया है जब किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। मृत्यु जब मैं कह रहा हूँ तो इसका मतलब यह है कि मेडिकल क्राइटेरिया के हिसाब से यदि जब उस व्यक्ति की मृत्यु, उसको मृत घोषित किया जाता है, यानी कि जिसे हम बोलते हैं ब्रेन डेड, यानी कि ना तो हृदय में कोई धड़कन है और ना ही मस्तिष्क में कोई गतिविधि है। तो जब उसे क्लिनिकली या मेडिकली उसे जब मृत घोषित किया जाता है, तब हमने कई शोध कार्यों के अनुसार कई जगह पर ये देखा गया है कि वह व्यक्ति वास्तव में अपने शरीर से बाहर चला जाता है और बाहर से, शरीर के बाहर जाने के बाद उसको कई अनुभव, कई प्रकार के उसको अनुभव होते हैं। वो अनुभव अलग अलग प्रकार के होते हैं जिसमें वे हो सकता है कि दूसरी परिवेशों से उनको, जीवों से उनकी मुलाकात होती है। कई बार वे अपने आप को बड़ा ही सुखद महसूस करते हैं, जैसे उनको किसी पिंजरे से मुक्ति मिल गई हो। और इस प्रकार के इस कई अन्य अनुभव जो हैं, वो वास्तव में कई पुस्तकों में डॉक्यूमेंट किए जा चुके हैं। <clears throat> तो यहाँ कई अनुभव इस प्रकार के भी होते हैं जहाँ ये आउट ऑफ़ बॉडी एक्सपीरियंस, शरीर के बाहर का जो एक्सपीरियंस है, वहाँ दिखाया गया है कि जब कोई व्यक्ति उसके साथ कोई दुर्घटना होती है और उसे अस्पताल में इलाज के लिए लाया जाता है और वह ऑपरेशन टेबल पर उसको एक तरीके से मेडिकल साइंस के क्राइटेरिया के अनुसार जब उसे मृत घोषित कर दिया जाता है और डॉक्टर उसको रिवाइव करने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो ये देखा जाता है कि वह व्यक्ति अपने शरीर से बाहर आता है और किसी कमरे में किसी ऊंचाई से वह यह सब देखता है कि उसके शरीर पर क्या-क्या किया जा रहा है। और फिर अचानक होता यह है कि वह अपने उस शरीर में पुनः वापस आता है और जब वह उस शरीर में पुनः वापस आता है तो फिर से वह जीवंत हो जाता है। और जब उसको वह होश आता है तो वह अपने चारों तरफ़ उपस्थित जो डॉक्टर होते हैं, नर्सेज होते हैं, वो उनको बताता है कि वास्तव में जब तुम मेरा ऑपरेशन कर रहे थे तो तुम क्या बात कर रहे थे, तुमने कौन-कौन से उपकरणों का उपयोग किया और इस प्रकार से वह इस प्रकार की इतनी बारीक डिटेल्स देता है जो एक बेहोश हुए व्यक्ति या मृत घोषित किए गए व्यक्ति द्वारा जानना बिल्कुल भी संभव नहीं होता है। तो इसलिए नियर डेथ एक्सपीरियंस और आउट ऑफ़ बॉडी एक्सपीरियंस एक बहुत ही सशक्त प्रमाण हमारे सबके सामने है, जिससे ये जाना जा सकता है कि शरीर के बाद भी जीवन होता है या हो सकता है। <clears throat> दूसरा जो प्रमाण मैं आपके सामने यहाँ प्रस्तुत करूँगा वो है पुनर्जन्म के किस्से। तो कई बार देखा गया है कि बच्चों में जब वे छोटे होते हैं, ढाई साल के, तीन साल के, चार साल के, कई केसेस में ऐसा देखा गया है कि बच्चे ऐसे समय में जब वह बोलना सीख जाते हैं तो वह ये बताना शुरू करते हैं कि वह पूर्व जन्म में क्या थे। तो ऐसा ही एक किस्सा सन 1925-1930 के आसपास एक महिला के साथ हुआ, जिसका नाम था शांति देवी। तो शांति देवी जब ये चार साल की थी, लगभग चार साल की थी, तो ये इन्होंने अपने परिवार वालों को बताना शुरू किया कि वे पिछले जन्म में मथुरा में रहा करती थी। उनके पति का नाम केदारनाथ था। मथुरा में द्वारकाधीश मंदिर के सामने उनका घर था और इस प्रकार से वे उनको कई इस प्रकार की जानकारियाँ देना शुरू करती हैं। तो परिवार वाले शुरुआत में तो यकीन नहीं करते हैं, लेकिन धीरे धीरे जब यह बार बार बोलती है तो वे मथुरा जाकर द्वारकाधीश मंदिर के सामने उनके जो पति का नाम उनको बताया गया था, केदारनाथ चौबे तो केदारनाथ जी से मिलते हैं और केदारनाथ जी को वहाँ पर वापस शांति देवी के सामने लाते हैं। जब केदारनाथ जी शांति देवी के सामने आते हैं तो वह अपना परिचय देते हैं कि मैं केदारनाथ का बड़ा भाई हूँ। लेकिन शांति देवी जैसे ही वो जो चार साल की जो छोटी सी बच्ची है, जब वो केदारनाथ को देखती है तो कहती है, नहीं, तुम उनके बड़े भाई नहीं हो, तुम तो स्वयं केदारनाथ हो। तो इस तरह से वह इस प्रकार की बारीकी, बारीकियाँ उनको बताती है। तो जब यह किस्सा एक तरीके से बड़ा ही प्रचलित हो जाता है तो उस समय के दौरान महात्मा गांधी के जब ये संज्ञान में आता है, जब उनकी जानकारी में आता है तो महात्मा गांधी एक कमीशन का गठन करते हैं। पंद्रह सदस्यीय कमीशन में राजनीतिक दलों से बड़े बड़े नेता, वकील और इस प्रकार के बड़े ही समाज के संभ्रांत व्यक्ति वहाँ पर उपस्थित होते हैं उस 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 कमीशन में। तो जब इस इस कमीशन में ऐसे जो एक व्यक्ति है शांति देवी को उसके उसके पूर्व के, पूर्व जन्म के शहर मथुरा में जब ले जाते हैं तो स्टेशन पर एक व्यक्ति उनके पिछले परिवार से आता है उनको लेने के लिए। तो ये जो व्यक्ति हैं वो शांति देवी के कान में कहते हैं कि क्या तुम किसी को पहचान सकती हो भीड़ में? तो शांति देवी तुरंत उंगली उठाकर कहती हैं कि वो देखो, वो हमारे घर से आए हैं। तो वो व्यक्ति पूछता है कि ये कौन है? तो उसके कान में चुपके से जाके बताती हैं कि ये मेरे पति के बड़े भाई हैं, ये मेरे जेठ हैं। इस तरह से वो उनको बताती है। तो इस प्रकार से शांति देवी इस तरह के न जाने कई ऐसे प्रमाण उस कमीशन को बताती हैं और जिसके बाद यह बात बिल्कुल एक तरह से सिद्ध हो जाती है कि ये एक पुनर्जन्म का किस्सा है।
और भारत में ये समझिए कि शांति देवी का ये जो किस्सा है, ये अपने समय में बड़ा ही प्रचलित हुआ था और ये अपने समय में पुनर्जन्म का जो मुख्य किस्सों में से एक प्रमुख किस्सा जो था, वो देश में बड़ा ही चर्चित हुआ था। <clears throat> आप गूगल करके इन सब डिटेल्स को खोज सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि पुनर्जन्म पर शोध कार्य कितना हुआ है, रिसर्च इत्यादि आधुनिक विज्ञान ने कितनी की है। आपके स्क्रीन पर जो चित्र आप यहाँ देख रहे हैं, ये सज्जन हैं जिनका नाम है डॉक्टर इयन स्टीवेंसन। अब तो लगभग सन 2007 में इनकी मृत्यु हो चुकी है, लेकिन इन्होंने अपने जीवन में लगभग 3000 पुनर्जन्म के ऐसे ही केसों के बारे में, ऐसे ही किस्सों के बारे में बड़ा ही गहन और बारीक अध्ययन किया है। ये वर्जीनिया विश्वविद्यालय अमेरिका में एक बड़े अच्छे पद पर स्थित प्रोफेसर रहे हैं और लगभग 40 साल तक इन्होंने ये पूरा शोध कार्य पुनर्जन्म के ऊपर किया है और पुनर्जन्म पर कई पुस्तकों के ये लेखक रह चुके हैं, जिनमें से एक पुस्तक का जो शीर्षक है वो है 20 केसेस सजेस्टिव ऑफ रीइंकार्नेशन। और जो शांति देवी का किस्सा हमने अभी पढ़ा पिछली स्लाइड में, जो हमने समझा, वो 20 केसेस सजेस्टिव ऑफ रीइंकार्नेशन इस नाम, इस पुस्तक में ये दर्ज है। तो इयन स्टीवेंसन के बारे में ये बात बड़ी प्रचलित थी कि ये जो शोध कार्य करते थे बहुत ही ज्यादा बारीकी से करते थे, शक की, किसी प्रकार की गलती की, किसी प्रकार के फ्रॉड की कोई गुंजाइश नहीं छोड़ते थे। तो आ, मैं बहुत ज्यादा विस्तार में नहीं जाऊं, जाऊंगा, लेकिन ये भी आप गूगल पर रिसर्च करके या गूगल करके देख सकते हैं डॉक्टर इयन स्टीवेंसन के बारे में, और इन्होंने जो पुनर्जन्म के बारे में जो रिसर्च कार्य किया है, जो शोध कार्य किया है, वो वास्तव में कितना प्रामाणिक है और कितना गहन है। अब हम शास्त्र के अनुसार देखेंगे आत्मा के अस्तित्व का प्रमाण। वास्तव में हम ये अपने अध्याय दो के अध्ययन में पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी एक बारीकी मैं आपको बताना चाहूंगा। वो ये है कि शास्त्र के अनुसार पुनर्जन्म दो प्रकार का होता है, पहला आंतरिक और दूसरा बाह्य। आंतरिक मतलब इंटरनल, बाह्य मतलब एक्सटर्नल। आंतरिक पुनर्जन्म जो हम बोलते हैं वो इस श्लोक के माध्यम से हम समझ सकते हैं, जिसमें लिखा गया है, देहिनो अस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्तिर धीरस्तत्र न मुह्यति। आंतरिक पुनर्जन्म का मतलब यह है कि इस जन्म में भी जिसमें हम फिलहाल जी रहे हैं, उसमें भी हमारा शरीर जो है वो बचपन से लेके वृद्धावस्था तक बदलता रहता है, लेकिन भीतर में जो चेतना का जो एक कण है जिसे हम आत्मा समझते हैं, वह नहीं बदलता है। इसलिए जीवन के आरंभ से जीवन के लेके अंत तक हम ये नहीं जानते हैं या ये नहीं देख पाते हैं कि हम बदल रहे हैं, लेकिन वास्तव में हमारा शरीर जो पहले बड़ा ही छोटा रूप में था, वो एक वृद्धावस्था तक बड़े ही अलग तरह के रूप में बदलने लगता है। <clears throat> तो ये इसको हम बोलते हैं आंतरिक पुनर्जन्म।
दूसरा है बाह्य पुनर्जन्म। बाह्य पुनर्जन्म मतलब एक्सटर्नल रीइंकार्नेशन। एक्सटर्नल रीइंकार्नेशन का मतलब क्या है कि जब यह शरीर उपयोग योगी नहीं रहता है तो आत्मा दूसरा शरीर ले लेता है। जैसे व्यक्ति कपड़े बदलता है, ऐसे ही आत्मा शरीर बदल लेता है। इसको हम बोलते हैं बाह्य पुनर्जन्म। तो शास्त्र के प्रमाण के अनुसार भी हम आत्मा के अस्तित्व को समझ सकते हैं। वह आंतरिक भी होता है और यह पुनर्जन्म बाह्य भी होता है। <clears throat> अब आत्मा से संबंधित पूछे जाने वाले कुछ प्रश्नों पर हम ध्यान देंगे। लोग बाग अक्सर इस प्रकार के प्रश्न सामान्य जीवन में पूछते हैं। विशेष रूप से ऐसे लोग जो आधुनिक विज्ञान में काफ़ी भरोसा करते हैं और आत्मा, पुनर्जन्म इत्यादि जैसी बातों को दकियानूसी या रूढ़िवादी समझकर उसको नकार देते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए ये कुछ प्रश्न जो पूछे जाने वाले हैं वो इस प्रकार हैं। एक प्रश्न यह पूछा जाता है कि शरीर में आत्मा कहाँ रहता है? तो इसका हमें संज्ञान जो है वो मुंडक उपनिषद से मिलता है, जहाँ पर लिखा गया है कि आत्मा हृदय के भीतर स्थित रहता है और देहधारी जीव के पूरे शरीर में अपने प्रभाव का विस्तार करता है। तो आत्मा शरीर में कहाँ रहता है? उत्तर है हृदय के भीतर, हृदय के भाग में आत्मा रहता है। मृत्यु के समय क्या होता है? तो मृत्यु वास्तव में किसको कहते हैं? मृत्यु के समय जो हमारा आत्मा है, वह सूक्ष्म शरीर के साथ अपना स्थूल शरीर छोड़ देता है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि भाई आत्मा ही शरीर को छोड़ के जाती है, ऐसा वो तो वो तो सत्य है ही, आत्मा शरीर को छोड़ के जाती है, लेकिन आत्मा के साथ साथ सूक्ष्म शरीर भी जाता है। यह सूक्ष्म शरीर क्या होता है? मन, बुद्धि और अहंकार। सो आत्मा होती है सत, चित और आनंद, और सूक्ष्म शरीर होता है मन, बुद्धि और अहंकार। सो आत्मा के साथ साथ सूक्ष्म शरीर भी अपना स्थूल शरीर छोड़ के जाता है। स्थूल शरीर है पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश से जो बना होता है उसको स्थूल शरीर बोलते हैं। मृत्यु के समय आत्मा सूक्ष्म शरीर को स्थूल शरीर छोड़ देता है, के साथ सूक्ष्म शरीर के साथ अपना स्थूल शरीर छोड़ देता है। कई बार लोग बात पूछते हैं कि भाई आत्मा का साइज़ क्या होता है, तो इसका भी हमें संज्ञान जो है वो उपनिषदों से मिलता है, जहाँ पर ये विवरण आता है कि बाल के अगले हिस्से का अग्रभाग का दस हजारवां हिस्सा, जो आपका बाल है उसकी जो टिप होती है, यदि उसे हम दस हज़ार हिस्सों में बांटें तो उसमें जो एक भाग जो होता है वो वास्तव में आत्मा का आकार है। चेतना का कण आत्मा जिसे हम बोलते हैं उसका आकार वास्तव में इतना छोटा है, इतना बारीक है, इतना महीन है।
क्या वास्तव में भूत होते हैं? जी हाँ, भूत वह आत्मा होता है जो सूक्ष्म शरीर से ढका होता है, किंतु उसके पास कोई स्थूल शरीर नहीं होता है। तो कई बार विशेष रूप से जब कोई व्यक्ति आत्महत्या कर लेता है या इस प्रकार के जब घटनाएँ होती हैं, तो ऐसे व्यक्ति की आत्मा उसके साथ सूक्ष्म शरीर तो रहता है, लेकिन उसके पास स्थूल शरीर नहीं रहता है। तो प्रकृति के व्यवस्था के अनुसार उस व्यक्ति को अभी अपना अगला स्थूल शरीर लेने से पहले थोड़ा सा इंतजार करना पड़ता है। इसीलिए वह व्यक्ति भूत जो भूत जिसे हम बोलते हैं, वह आत्मा जो सूक्ष्म शरीर से ढका रहता है, वह वास्तव में जिसे हम भूत के नाम से जानते हैं, उसको हम भूत या प्रेत जिसको बोलते हैं, उसको कह सकते हैं। <clears throat> हम आत्मा को कैसे समझ सकते हैं? आत्मा को हम आध्यात्मिक प्रक्रियाओं का पालन करके ही समझ सकते हैं। तो कोई भौतिक प्रक्रिया करके, जैसे व्या, व्यायाम है या कोई दवाई लेकर, इस तरह से हम आत्मा को नहीं समझ सकते हैं। तो आध्यात्मिक वस्तु को आध्यात्मिक प्रोसेसेस के माध्यम से ही समझा जा सकता है। तो जैसे हम अपनी कक्षाओं में आपको बार-बार इस बात का, इस बात पर बल दे रहे हैं कि A B C D associate करें, सत्संग करें, बुक्स पढ़ें, रामायण, गीता, महाभारत, भागवत जैसी पुस्तकें, आध्यात्मिक पुस्तकों को पढ़ें। सी चैंटिंग मतलब भगवान के नामों का जप करें। डी डाइट, डाइट मतलब अपने भोजन को भगवान को भोग लगाकर ही प्राप्त करें। तो इस प्रकार की आध्यात्मिक गतिविधियों के द्वारा, जिनको योग की प्रक्रियाएं भी बोलते हैं, योग की अन्य प्रक्रियाएं भी हैं, पर मुख्यतः हम अपने इस कार्यक्रम में, इस कोर्स में भक्ति योग की जो मुख्य प्रक्रियाएं हैं उन पर विशेष बल दे रहे हैं। तो ये जो ए बी सी डी हम बार-बार बताते हैं, जो भक्ति योग की प्रक्रियाएं हैं, उनका यदि पालन करा जाए तो एक दिन हम आत्मा को भी समझ सकते हैं। <clears throat> आत्मा का ज्ञान मेरे लिए आवश्यक क्यों है? अब ये बात जानना बड़ा आवश्यक है कि भाई मैं इस बात को क्यों समझूं, इसमें मेरा क्या फायदा, मुझे क्या लाभ। तो ये जो लास्ट की जो स्लाइड है, अंतिम स्लाइड, इसमें हम कुछ चार पांच चीजें, चार पांच पॉइंट्स हम इन, इन, इन बातों पर ध्यान देंगे कि वास्तव में आत्मा का जो ज्ञान है हमारे लिए आवश्यक क्यों है, इसका हमें क्या लाभ है। पहला लाभ, हम मृत्यु का सही प्रकार से सामना कर सकते हैं। जब हम ये जानने लगते हैं कि हम आत्मा हैं और हमारी मृत्यु नहीं होगी, तो हम इस बात के लिए एक तरीके से सजग हो जाते हैं कि हम अपने अगले जीवन की तैयारी करना शुरू करें। और हम मृत्यु के समय या वृद्धावस्था के समय जब हमारा शरीर पूरा होने वाला हो, तो हम विशेष रूप से इस बात से घबराने की बजाय कि हमारी मृत्यु निकट है, हम इस बात पर ध्यान लगा सकते हैं कि हम वास्तव में ऐसे कार्यों में अपना ध्यान लगाएं कि जिससे हम मृत्यु के बाद हमारा शरीर जब पूरा हो जाए तो हम वास्तव में भगवान के धाम पहुँचे या भगवान के निकट पहुँचे। तो अपनी चेतना को भगवान में लगाएँ, ना कि भौतिक शरीर को चमकाने में। <clears throat> तो यदि हम ऐसा करते हैं तो हम वास्तव में मृत्यु का एक अच्छे ढंग से, एक सही तरीके से सामना कर पाएँगे। दूसरा, मूल्यवान वस्तुओं की अपेक्षा जीवन मूल्यों को अधिक महत्व देना। तो जब हम ये समझने लगते हैं कि वास्तव में आत्मा ही शाश्वत है और हमारे चारों तरफ़ ये जो शरीर है, धन संपत्ति है, ये शाश्वत नहीं है, ये हमारे साथ नहीं जाने वाला है, तो हम ऐसे जीवन मूल्यों को अपने जीवन में बढ़ाने को अधिक महत्व देते हैं, जिससे हम वास्तव में अपनी इस मृत्यु के बाद एक अच्छा जीवन प्राप्त कर सकें। जैसे विनम्रता, संतोष, सहिष्णुता, धैर्य, मधुरता, प्रेम, ईमानदारी जैसे गुणों का प्रयास करने लगते हैं। क्योंकि जब हम इन क्वालिटीज को, इन गुणों को अपने जीवन में बढ़ाते हैं, तो हम अपना अगला जीवन जो है हमें अधिक अच्छा मिलता है, अधिक सुंदर मिलता है। वैश्विक भाईचारे में वृद्धि। वैश्विक भाईचारा मतलब यूनिवर्सल ब्रदरहुड। तो वैश्विक भाईचारे में वृद्धि आत्मा के ज्ञान से कैसे हो सकती है? वह इस प्रकार से हो सकती है कि जब हम ये देखने लगते हैं कि जो आत्मा का कण चेतना के रूप में मेरे शरीर में है, वही आत्मा का कण चेतना के रूप में किसी अन्य व्यक्ति के शरीर में भी है। वह न केवल व्यक्तियों के शरीर में है, वह पेड़ पौधों के शरीर में भी है, वह पशु पक्षियों के शरीर में भी है। तो इस प्रकार से जब हम आत्मा के इस चेतना के कण को हर प्रकार के शरीर में जब हम देखने का अभ्यास करने लगते हैं, तो हम ये समझने लगते हैं कि ये भी हमारे अपने ही हैं। और जब हम उन लोगों को अपना समझने लगते हैं, तो एक भाईचारे की भावना पूरे विश्व में व्याप्त हो सकती है। <clears throat> स्वयं के बारे में जागरूकता बढ़ती है। तो जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा कि हमारे तीन शरीर हैं, तो जो व्यक्ति आध्यात्मिक जानकारी में रुचि रखता है, वह समझने लगता है कि वह आत्मा के अलावा मन भी है, वह आत्मा के अलावा उसका एक बुद्धि, उसका एक शरीर है जिसका आवरण उसके मूल शरीर पर है, यानी कि आत्मा पे है, बुद्धि भी है। तो जब ये ये सब चीजें समझने लगता है तो वह अपने मन को और बुद्धि को आत, अपने से अलग करके देखने लगता है और समझने लगता है कि उसके जीवन में जो समस्याएँ हैं वो मन के अनियंत्रित होने के कारण है या बुद्धि के वास्तव में विकसित ना होने के कारण है। तो जब आत्मा का ज्ञान हमें मिलता है तो हम ये भी समझने लगते हैं कि हम मन और बुद्धि से भी जुड़े हुए हैं। तो ऐसा समझने पर हम इस प्रकार का प्रयास करते हैं कि हम अपने मन पर नियंत्रण करें और बुद्धि का आध्यात्मिक विकास करें, क्योंकि जब बुद्धि का आध्यात्मिक विकास होगा तो बुद्धि बलशाली बनेगी। जब बुद्धि बलशाली बनेगी तो वह मन पर नियंत्रण करने लायक होगी। तो जब मन पर नियंत्रण रहेगा तब वास्तव में आत्मा सुखी रहेगी। जैसे कि आपने उस रथ के एग्ज़ाम्पल में, उदाहरण में देखने का प्रयास किया। तो जब हम इस प्रकार से समझ सकते हैं तो हम ये समझने लगते हैं कि यदि हम अपने ऊपर ही नियंत्रण कर पाए, तभी हम किसी अन्य व्यक्ति पर वास्तव में सही मायने में नियंत्रण कर पाएँगे। <clears throat> तो स्वयं के बारे में जब जागरूकता बढ़ती है तो हमारा जीवन अनुशासित बनता है, हमारा जीवन बहुत ही सुंदर बनने लगता है। संसाधनों का सही उपयोग, संसाधनों का सही उपयोग से क्या लाभ? जब हम ये समझने लगते हैं कि हम आत्मा हैं, हम ये समझने लगते हैं कि हम भगवान का ही एक अंश हैं, तो हम ये भी समझने लगते हैं कि इस जीवन में हमें जो भी सुविधाएँ मिली हुई हैं, शरीर के रूप में, धन संपत्ति के रूप में, निजी संबंधियों के रूप में इत्यादि जो भी हमें सुविधाएँ मिली हुई हैं, वो वास्तव में हमारे ऊपर भगवान की कृपा ही है। और हमें इस भगवान की कृपा को जो हमें मिली हुई है, हमें वास्तव में भगवान की सेवा के लिए ही इसका उपयोग करना चाहिए। तो जब ये समझ हमारे जीवन में बढ़ती है तो हम अपने जो हमारे चारों तरफ़ जो संसाधन हैं, जो रिसोर्सेज हैं, हम वास्तव में उनका सही उपयोग करने लगते हैं। तो इन पाँच सात बातों से हमें ये पता लगता है कि वास्तव में आत्मा का ज्ञान जैसे जैसे हम आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ते हैं, प्रगति करते हैं और हम इस बात को समझने लगते हैं कि हम शरीर नहीं है, आत्मा है, ये समझ हमारे अंदर गहरी होती चली जाती है, तो इस प्रकार के बदलाव हम अपने जीवन में देख सकते हैं। तो आज का कार्यक्रम यहीं तक था। आशा है आपको ये उपयोगी लगा होगा। मुझे इस बात को समझाने की बड़ी तीव्र इच्छा थी, क्योंकि भगवत गीता का जो अध्ययन है वो अपने आप में एक एक उसका दृष्टिकोण है, उसकी महत्वता है। लेकिन ये जो एक सामान्य जो चर्चा है जिसमें हम <clears throat> शास्त्रों के बाहर से प्रमाणों को देखकर समझते हैं, तो इससे शास्त्रों पर हमारा जो विश्वास है वो और गहरा होता है और हम शास्त्रों को, आध्यात्मिक जीवन को और सहजता से और आसानी से अपने वास्तविक जीवन में अपनाने लगते हैं। इसके साथ कार्यक्रम का मैं को विश्राम दूँगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका कोई प्रश्न हो तो हम पूछ सकते हैं। मैं कार्यक्रम को अभी म्यूट, आप सबको मतलब अनम्यूट कर देता हूँ, आप अनम्यूट कर सकते हैं अपने आप। धन्यवाद। <clears throat> हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण।
आपका कोई प्रश्न है, कोई टिप्पणी है?
प्रभु प्रभु जी हरे कृष्ण जनक साहब बोल रहा हूँ।
हरे जनक जी बताइए।
मेरा एक सवाल है जो आपने बताया कि सात साल में हमारे सेल्स बदल जाते हैं तो ये किधर है ये इसका फैक्ट किधर मिल सकता है?
हम्म हम्म। मैं आपको डिटेल्स भेज दूँगा। वैज्ञानिक का नाम, वैज्ञानिक का नाम मैं आपको भेज दूँगा।
हाँ।
हाँ जी।
क्यों?
मैं व्हाट्सएप ग्रुप में
वो हमारी पहचान हाँ हाँ श्योर श्योर
मैं व्हाट्सएप ग्रुप में पोस्ट करूँगा।
हरे कृष्णा।
और हमारे।
हरे कृष्णा माता जी।
हाँ आ, मेरा ये सवाल है कि आपने जैसे डिफाइन किया कि आ, वो सोने का पिंजड़ा और तोता जस्ट लाइक हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर मतलब ह्यूमन बॉडी और उसके अंदर जो आत्मा।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो जैसे मानव शरीर है जो शरीर को चलाने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है भोजन के बिना नहीं शरीर चलता है उस तरह आत्मा का भोजन क्या है और आत्मा को हम कैसे रिचार्ज करेंगे?
जी।
जस्ट लाइक मोबाइल फ़ोन आप सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर है तो हम उसके लिए भी हम अगर ऐसे ही सॉफ्टवेयर उसके अंदर जो फ़ंक्शन है उसके अंदर जो प्रोग्रामिंग है और बाहर से जो टच कर रहे हैं वो हार्डवेयर है वो कोई भी मोबाइल है या लैपटॉप है बट हम उसे चार्ज करते हैं ना बैटरी या पावर देते हैं तो आप डिफाइन कर दें कि जो जैसे पावर का जो रोल है तो वैसा मतलब एक लाइन में आप प्लीज़ डिफाइन कर दीजिए।
हम्म। जी। जी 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 जी। हाँ जी। हाँ जी, जो आध्यात्मिक गतिविधियाँ होती हैं माता जी, जैसे कि हम भगवान के नाम का जप करते हैं, भगवान के नाम का कीर्तन करते हैं, या जिसे कहते हैं ध्यान करते हैं, या आध्यात्मिक पुस्तकें जिनमें रामायण, गीता, श्रीमद् भागवतम इस प्रकार की जो गतिविधियाँ हैं, भगवान को जो भी हम भोग लगाते हैं
वीडियो क्या बताऊँ?
नहीं
उसको भोग लगाने के बाद जब हम ये इसको प्राप्त करते हैं कि तो ये जितनी आध्यात्मिक गतिविधियाँ हैं, ये वास्तव में आत्मा को चार्ज करने के लिए रहती हैं।
नहीं सुना आपने सुना।
इनसे क्या होता है कि हमारे आत्मा के ऊपर ये जो आ, आ, काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह, मत्सर्य, ये कहाँ रहते हैं? ये रहते हैं मन के अंदर। तो ये जितने भी विकार होते हैं ये मन के अंदर से कमज़ोर पड़ने लगते हैं और बुद्धि हमारी प्रबल होने लगती है। तो जब बुद्धि प्रबल होने लगती है, मन पर नियंत्रण रहता है, तो आत्मा धीरे धीरे सुख का अनुभव करने लगती है और इसे आप कह सकती हैं कि आत्मा चार्ज होने लगी है।
और आ, सर जैसे चार्जर भी दो टाइप के होते हैं ना एक में बहुत जल्दी क्विक चार्ज हो जाता है और एक में थोड़ा सा स्लो चार्ज होता है तो आप ये इसको भी आप कुछ डिफाइन कर सकते हैं क्या?
हाँ जी, अगर आपको अगर आपको वास्तव में फास्ट चार्ज करना है तो आपको उतनी ही ज़्यादा तत्परता से इन सब कार्यों को करना पड़ेगा। तो एक व्यक्ति चार्जिंग से, मान लीजिए आध्यात्मिक गतिविधियों में दिन में सिर्फ़ एक घंटे लगता है, दूसरा व्यक्ति उन्हीं आध्यात्मिक गतिविधियों में चार घंटे लगता है। तो जो चार घंटे लगेगा और और वास्तव में सिंसियरिटी से लगेगा, सही तरीके से उन सब चीज़ों को करेगा, उसकी चार्जिंग जल्दी हो जाएगी। और ये इस बात पर भी निर्भर करता है कि आपके मन के ऊपर, आपके आत्मा के ऊपर जो आवरण है, उनमें काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह की जो परत है वो कितनी मोटी है। अगर अधिक मोटी है तो टाइम अधिक लगेगा, अगर कम है तो टाइम कम लगेगा।
जी, धन्यवाद।
धन्यवाद माता जी। बड़े अच्छे प्रश्न हैं।
नहीं, प्रश्न मेरा कोई नहीं है, मगर आपका जो ये आज का भाषण था बहुत ही अच्छा था, बहुत सरल था और समझने में कोई दिक्कत नहीं हुई है।
जी धन्यवाद।
Very well done, very well done and extremely effective. Thank you for your preparation.
Thank you sir, thank you sir.
I know it takes a lot of time to prepare, but you have done a good job.
Yeah yeah many thanks sir, and it is not only my effort, it is actually effort of a lot of people, uh, which is coming from our ISKCON society. So I would also like to congratulate all those individuals, uh, but but uh, I accept your uh, accept your blessings. Thank you very much.
नहीं, नहीं, बहुत अच्छा था।
बहुत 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 अच्छा, बहुत अच्छा।
I think it was very effective, very well communicated.
Thank you sir.
In simple terms.
Very well convinced, very well convinced.
Thank you ji, thank you Atul ji.
Very well. Enjoy.
चलिए, इसके अलावा मुझे एक दो तीन बातें आपसे पूरे ग्रुप को थोड़ा सा कहना था। आ, उसमें एक छोटा सा विनम्र निवेदन मैं ये करना चाहूँगा कि हम चूँकि सभी लोग व्हाट्सएप ग्रुप में इस समय जुड़े हुए हैं और कई लोग, कई भक्त जो हैं वो नए-नए आते रहते हैं, तो मेरा छोटा सा आग्रह है कि भाई अन्यों की सुविधाओं का ध्यान रखते हुए उसका संयमित उपयोग करें। उस पर जो मैसेजेस आप डालें, ऐसे मैसेजेस डालें जो वास्तव में कोर्स से संबंधित हों। इस बात का विवेक आप स्वयं देखें कि भाई वास्तव में जो आप मैसेज डाल रहे हैं कोर्स से संबंधित हैं कि नहीं है। मैं कोई क्राइटेरिया सेट नहीं करना चाह रहा हूँ, लेकिन गीता के अध्ययन से यदि संबंधित हो तो डालें और अन्य को प्रोत्साहित करें, प्रेरित करें, इस प्रकार के मैसेजेस डालें। और जहाँ तक संभव हो सके तो पूरे ग्रुप में मैसेज डालने की बजाय यदि संभव हो तो रिप्लाई प्राइवेटली भी आप कर सकते हैं, जिसमें कि भाई जो व्यक्ति को आप बोलना चाह रहे हैं केवल उसी तक मैसेज जाए। तो एक छोटा सा एक आग्रह है, आप देखें आप किस प्रकार से इसको ले जा सकते हैं आगे। और एक चीज और मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा कि कई भक्त जो हैं बड़ा धैर्य से, मतलब बड़ा आ, उनको ये कार्यक्रम में उनको आनंद आ रहा है, तो वो अपने अनेक संबंधियों को, मित्रों को भी कार्यक्रम से जोड़ रहे हैं। तो कई बार मैंने देखा है कि लोग बाग नाम रिकमेंड करते हैं, फिर दो दिन बाद वही व्यक्ति जो है वो ग्रुप छोड़ के चला जाता है। तो जब भी आप किसी भक्त का, किसी व्यक्ति का नाम रिकमेंड करें तो नाम सुझाने से पहले उस व्यक्ति से एक बार पूछ लें कि भाई आप इस कार्यक्रम में भाग लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते। हमारे वीडियोस आप उनको भेजें कि भाई एक इस तरह का वीडियो है, आप एक बार देख लें, तो उससे क्या होगा कि व्यक्ति एक बार जुड़ेगा तो छोड़ेगा नहीं। तो ये छोटा सा आपसे दो निवेदन मैं करना चाहता था, आप आशा है ध्यान रखेंगे। और इसी के साथ साथ Bhagavad Gita की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।
Very good suggestion, very good.
अभी भी कोई यदि प्रश्न और टिप्पणियां इत्यादि इत्यादि आपकी कोई हो तो आप कृपा करके पूछ सकते हैं।
प्रभु जी आपके प्रवचन तो अच्छा था आज का बहुत अच्छा था मगर उससे अच्छे प्रश्नों के उत्तर थे आज के।
अच्छा अच्छा।
<laughs> वो बहुत अच्छे थे उसमें तो केवल आपका ही योगदान है किसी और का नहीं है।
चलिए। देखिए, मैं भी अपने गुरुजनों से ही सीख रहा हूँ और मैं मैं आशा करता हूँ कि आप भक्त लोग भी ये सब शिक्षा लेकर, प्रशिक्षण लेकर आगे इस परंपरा को बढ़ाएँगे और मैं भी आज से कुछ साल बाद स्वयं इस प्रकार के कार्यक्रमों का आयोजन अपने घर पर, जूम पर या जहाँ भी आपकी निष्ठा हो, श्रद्धा हो, स्वयं करेंगे। तो इस परंपरा को बढ़ाएँगे ऐसा भगवान से प्रार्थना करते हुए मैं आ, मतलब सोच रहा हूँ।
जी प्रभु जी धन्यवाद।
धन्यवाद।
बहुत सुंदर भैया, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। आज आज इतना मन खुश हो गया है ना कि मैं बता नहीं सकती आपको भैया।
धन्यवाद माता जी धन्यवाद।
बहुत खूबसूरत, हर हर सवाल और हर जवाब कुछ नया नया ही उसमें था आपका, तो वो बहुत बहुत अच्छा लगा।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद माता जी धन्यवाद।
thank you भैया।
प्रभु जी
यस माता जी ममता जी।
आई मैं एक प्रश्न पूछना चाहती थी। आपने जैसे बताया पिछली बार अगर मीठा खाना हो तो हम छोड़ दे पर इच्छा तो रहती है। अगर हम प्रसाद करके if we cheat
माता जी दोबारा पूछिए बीच में आपकी आवाज़ कट गई।
हेलो प्रभु जी जैसे आपने कहा ये मीठा खाना गलत है।
हाँ जी बताइए। हम्म।
अगर हम छोड़ भी दे उसका इच्छा मीठा खाने की इच्छा जो रहती है उसे हटाने के लिए we have to develop higher taste
जी। जी जी। जी।
अगर हम प्रसाद के रूप में उसे स्वीकार करें are we not cheating then
नहीं नहीं जैसे जैसे शुरुआत में जैसे जैसे आप प्रसाद लगाएँगी और जैसे जैसे आध्यात्मिक गतिविधियों में आप जुड़ना शुरू करेंगी तो वो हायर टेस्ट आपका डेवलप होता चला जाएगा।
हाँ। हाँ।
आपका
नहीं अगर हम मीठे का प्रसाद के रूप में स्वीकार करेंगे are we not cheating उस इच्छा को हम सेटिस्फाई कर रहे हैं।
नहीं नहीं मैंने ये नहीं कहा कि मैंने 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 ये मैंने ये नहीं कहा कि हमें मीठा नहीं खाना है। मैंने ये कहा है कि मीठा खाने पर कई बार लोग बाग नियंत्रण नहीं कर पाते हैं। मीठा खाइए।
नहीं वही निय, नियंत्रण नहीं हो पाता ना प्रभु जी अगर हम
हाँ। हाँ।
भोग लगा के हम उसे स्वीकार करें then where are we control
हाँ जी। नहीं, आप जब भोग लगाएँगे तो आप प्रसाद को प्रसाद के रूप में ले लेंगे, लेकिन अत्यधिक नहीं लेंगे।
are we not cheating
ये समझते हुए कि भाई अत्यधिक खाना जो है मेरे शरीर के लिए, मेरी चेतना के लिए, मेरी साधना के लिए उपयोगी नहीं है तो वो धीरे धीरे आप स्वयं ही उस पर नियंत्रण करने लगेंगे। तो मीठा खाना गलत नहीं है। वास्तव में आपको कोई भी मीठी वस्तु है, कोई मिठाई है, आप उसका भोग लगाते हैं तो आप उसको ले सकते हैं। हमने उसी
नहीं मैं कह रही थी I just gave example मगर हम आध्यात्मिक आध्यात्मिक से जुड़ा कर कोई भी गलत काम कर सकते हैं ना इसलिए पूछ रही थी।
जी। नहीं नहीं नहीं, गलत, मीठा खाना गलत नहीं है। मीठा खाना गलत नहीं है, मीट, अत्यधिक मीठा खाना आपके शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है। भाई, आपने अपने पैसे से कमाई हुई चीज़ से कोई मिठाई खरीदी, उसको खा रहे हैं, उसमें कौन आपको मना कर सकता है? लेकिन यदि आप उसका अनियंत्रित उपयोग करेंगी या या नियंत्रण से बाहर जाकर यदि आप उसको करेंगी तो वास्तव में आपको नुकसान ही देने वाला है। है कि नहीं? तो आध्यात्मिक गतिविधियों में जुड़ने के बाद हमारा मन पर नियंत्रण अधिक हो जाता है तो हम मीठा खाने को भी नियंत्रित कर सकते हैं।
हाँ।
भगवान को तो मीठा पसंद है तो आप वास्तव में यदि कोई भोग बनाए तो मिठाई यदि बनाए तो भगवान को भोग ज़रूर लगाएँ, लेकिन उस भोग को लगाने के बाद एक सीमित मात्रा में ही उसको अपने सेवन के लिए उपयोग करें।
ठीक है। Thank you Prabhu ji.
और वो नियंत्रण करने की शक्ति आपको आध्यात्मिक कार्यों से मिलेगी। जैसे जैसे आप आध्यात्मिक कार्य बढ़ाएँगे वैसे वैसे उनको नियंत्रित करने की शक्ति आपको मिलेगी।
Okay thank you Prabhu ji.
जी धन्यवाद माता जी। अन्य कोई प्रश्न? अंतिम बार। चलिए, यदि आपका और कोई प्रश्न नहीं है तो आपके इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अपना कीमती समय निकाला। आ, मैं बहुत ही कृतार्थ हुआ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे हरे हरे।
हरे कृष्णा प्रभु जी। हरे
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण।
हरे कृष्णा।